Hey guys welcome back. तो मार्केट का क्विक update हम यहाँ पर देख लेते हैं, क्योंकि $42,000 का जो लेवल है करंटली bitcoin की price उसको यहाँ पर टेस्ट कर रही है, थोड़ा सा स्ट्रगल भी यहाँ पर कर रही है। लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट update आज की वीडियो में ये है कि आने वाले अभी जो आप 8 दिन है ना, ट्वेंटियथ फरवरी तक, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आगे मैं ऐसी चीज़ क्यों बोल रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले हम चार्ट्स को देख लेते हैं, जहाँ पर करंटली अगर हम देखेंगे bitcoin की price $45,000 का हमने लेवल बोला था कि अभी चार्ट का सेटअप है नहीं कि इसके ऊपर price जाएगी। नीचे यहाँ पर आके करेक्शन करती है एटलीस्ट सिक्स टू टेन परसेंट का, थोड़ा सा वहाँ पर स्टेबल हो, इट इज़ स्टिल फाइन। अभी तक देखोगे तो ये ऑलमोस्ट सेवन एट परसेंट का करेक्शन यहाँ पर आ चुका है। एंड फर्दर अगर टी ए वाइज अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर जो एक एरिया में देख रहा हूँ कि अगर price में और भी फर्दर करेक्शन आता है ना, जैसे अगर हम 42 का अभी तो यहाँ पर स्ट्रगल करें, आई नीड टू सी कि यहाँ पर आज जो है, मतलब ये जो वीकेंड का भी टाइम आ गया, यूजली हमको लास्ट फ्यू वीकेंड्स के अंदर वीकेंड पंप देखने को मिलते हैं, वो इस बार होता है कि नहीं यहाँ पर होता है, 42 के ऊपर हम सर्वाइव कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं मंडे तक। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि अगर और इसके नीचे हम आ जाते हैं और करेक्शन लेवल आता है, तो जो जोन मैं देखना चाहता हूँ, जो इन वर्स्ट केस यहाँ पर अभी के लिए तो मैं देख रहा हूँ जो होल्ड कर जाए यहाँ पर, वो 40 से लेके ये 41, 42, मतलब ओवरऑल यही एरिया है। ये जो एरिया है ना, यहाँ पर प्रॉब्ली price अगर थोड़ा सा आती है वर्स्ट केस में इस जोन में आके, एंड फिर वो बाउंस की प्रोबेबिलिटी बन जाए, unless and until real world में कोई ऐसी सिचुएशन नहीं आ जाए जो पूरे फाइनेंशियल मार्केट को इंपैक्ट करे। तो अभी टी ए वाइज में ये सिनेरियो देख रहा हूँ जो आप प्रीवियसली देख सकते हैं, हम काफ़ी टाइम से शेयर कर रहे हैं कि हमको जैसा यहाँ पर जुलाई मंथ के अंदर देखने को मिला था, यहाँ पर करेक्शन का लेवल आया था, जब जंप भी आया था, फिर उसके बाद फिर बाउंस। तो वैसे ही अगर करेक्शन यहाँ पर आता है फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स के ऊपर आके थोड़ा सा रह के और फिर हम यहाँ पर मूव करें, it is going to be better. बाकी दूसरा मैं ये देख रहा था कि अभी जो करेक्शन आया, क्या इससे हमको यहाँ पर जो सेंटिमेंट है लोगों के चेंज होते हुए देखने को मिले कि नहीं मिले। तो अभी मैं देख रहा था यहाँ पर अगर फंडिंग रेट देखते हैं तो फंडिंग रेट में तो सारे के सारे बुलिश बैठे हुए हैं यहाँ पर, everybody wants to go to the moon, तो सबके सब यहाँ पर मूनिंग के अकॉर्डिंग सबने मेजॉरिटी लोगों ने यहाँ पर जो लॉन्ग्स हैं वो ओपन कर रखे हैं, तो थोड़ा सा वो वरी सिचुएशन हो जाता है, स्पेशली जब यहाँ पर bitcoin की price जो है अगर वो करेक्शन कर रही है उस टाइम पे भी यहाँ पर नेगेटिव नहीं आती, तो थोड़ा सा वो बोलती है कि हो सकता है थोड़ा यहाँ पर डर का माहौल और कंटिन्यू रखने के लिए और डंप का कहीं ना कहीं पोजिशन आए ताकि लोग डरें यहाँ पर, तो वो एक सिचुएशन यहाँ पर हो जाती है। फियर एंड ग्रीड अगर आप देखोगे थोड़ा सा कूल ऑफ हुआ है, 54 के अराउंड था, आज की डेट में 44 में आ गया, but still it is in the middle range है, राइट। तो ये अभी करंटली सिचुएशन है जो आप यहाँ पर देख सकते हो। दूसरी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये भी है कि अगर आप देखोगे कल यहाँ पर काफ़ी सारे यूएस ने सीरियस यहाँ पर अनाउंसमेंट करे, जहाँ पर हमने प्रीवियस एक वीडियो के अंदर कवर किया था कि यूक्रेन और रशिया के बीच में क्या टेंशन चल रही है। तो प्रीवियस वीडियो हमारा जो है आप जाके चैनल पर देख सकते हो, उससे काफ़ी अच्छा आपको एक आइडिया मिल जाएगा। तो उसी सिचुएशन को लेके इन्होंने यहाँ पर यह बात करी है कि यहाँ पर रशिया जो है ये आने वाले अभी ट्वेंटी फरवरी से पहले, इनका बोलना ये है कि विंटर ओलंपिक्स जो चल रहे हैं अभी चाइना के अंदर, तो उससे पहले जो ट्वेंटी उसकी लास्ट डेट है, उससे पहले कभी भी ये लोग अटैक कर सकते हैं और पूरे के पूरे ये रेडी हैं। इन्होंने ये भी बोल दिया कि जितने भी सिटीजन्स हैं हमारे यूएस के सिटीजन्स हैं, अगले दो दिन के अंदर फटाफट आप छोड़ के भागो यहाँ पर यूक्रेन को, क्योंकि रशिया यहाँ पर इन्वेजन करने वाला है। ये यूएस के ऑफिशियल्स ने बोल दिया। ये नहीं, ये भी बोला साथ में कि एग्जैक्टली पुतिन ने डिसीजन लिया है अभी तक नहीं लिया है, लेकिन हमको पता है कि जिस तरह से उनका मूवमेंट हो रहा है वो कभी भी अटैक कर सकते हैं, तो सबके सब यहाँ पर आप केयरफुल हो जाओ। एंड इसी के बारे में बात करी कि अराउंड हंड्रेड थाउजेंड ट्रूप्स जो हैं पूरा यहाँ पर यूक्रेन के बॉर्डर में जो है यहाँ पर रशिया ने गैदर कर रही है। बेलारूस बेलारूस जो है यहाँ पर वो भी रशियन एक तरह से अलाई है, तो यहाँ पर भी इन्होंने गैदर कर लिया। और अभी होप पता है क्यों रहा है, ये इंपॉर्टेंट टाइम क्यों है, क्योंकि एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ जो है जो मैं यहाँ पर आपसे शेयर करना चाहूँगा वो ये, अगर आप देखोगे एक जो चीज़ इन्होंने कवर करी थी कि यूजली होता क्या है कि अगर कोई अटैकिंग पोजीशन में आते हैं, कोई चीज़ होती है तो अपना पूरा जो गैरिसन वगैरह होता है वो सारी चीज़ें तो बनाते हैं, साथ में हॉस्पिटल्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। जो ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर इन्होंने जो अपने हॉस्पिटल्स हैं वो भी यहाँ पर बनाने चालू कर दिए। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर ये एक इन्फॉर्मेशन आई है स्काई news की, जहाँ पर वो बता रहे हैं कि ये जो पूरे टेंट्स आप देख रहे हो दीज आर फील्ड हॉस्पिटल्स जो वॉर के टाइम पे बनाए जाते हैं अगर लड़ाई वगैरह होती है तो लेके आने के लिए। तो ये यहाँ पर ये बात कर रहे हैं कि इस तरह से ये सिचुएशन जो है पूरी पूरी यहाँ पर चल रही है, पूरे बॉर्डर्स पे यहाँ पर हंड्रेड थाउजेंड लोग जो है आ गए हैं। एंड साथ में अगर आप देखोगे यहाँ पर ये भी चीज़ है कि अभी रशिया जो है ये टेंथ ऑफ फेब से लेके ट्वेंटियथ ऑफ फेब तक यहाँ पर ड्रिल करने वाले हैं। तो ड्रिल बेसिकली होता है कि आप मूव करो, अटैक के लिए प्रैक्टिस करो। एंड यूजुअली होता ही है कि वॉर के टाइम पे ना ड्रिल एक ऐसी चीज़ है जिसको यूज़ किया जाता है, क्योंकि ड्रिल नॉर्मली होता है कि आप अगर अपनी मिलिट्री को मूव करें तो कोई शक नहीं कर पाए कि अटैक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और वही ड्रिल करते करते एक दिन अटैक कर दिया, तो ऐसे काफ़ी बार केसेस में होता है। क्योंकि आज की डेट में तो सैटेलाइट इमेजिंग सारी चीज़ें इतनी होती है कि उससे आप एनालाइज कर लेते हो कि अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए ये जो दस दिन है यहाँ पर यूएस और बाकी कंट्रीज भी बोल रही है कि थोड़ा सा ध्यान रखना है, यहाँ पर रशिया जो है अटैक कर सकता है इस टाइम पे। तो ये अब इंपॉर्टेंट रहेगा देखना कि नेक्स्ट टेन डेज़ के अंदर यहाँ पर ऐसी कोई चीज़ होती है कि नहीं होती है। इनका बोलना ये है कि ये पता नहीं बाय एयर भी अटैक करेंगे, एंड मेनली दो दिन के अंदर इनका प्लान ये है कि यहाँ पर ये अटैक करके यूक्रेन की जो कैपिटल है बेसिकली काइव जो है इसको यहाँ पर, I hope I am pronouncing it correctly, तो इसको यहाँ पर दो दिन के अंदर ये कैप्चर करने की जो है ये बात करें। तो ये यूएस का बेसिकली यहाँ पर बोलना है कि ऐसा हो सकता है, अब पता नहीं होता है कि नहीं होता है, लेकिन आने वाला टाइम जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा देखना, क्योंकि अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो डेफिनेटली हमको फाइनेंशियल मार्केट पे उसका इंपैक्ट जो है यहाँ पर देखने को मिल सकता है। साथ में अगर आप देखोगे एटीन ऑफ फेब जो है वो भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट डेट आती है। इफ़ यू रिमेंबर रशिया की news आई थी रिसेंटली कि गवर्नमेंट जो है और बैंक ऑफ रशिया जो है वो काम कर रहे हैं एक नए ड्राफ्ट को लाने में, जहाँ पर एज अ currency भी रिकग्नाइज कर सकते हैं bitcoin को, यहाँ पर crypto करेंसीज को, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगले यहाँ पर जो आठ दिन हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए, बट आई थॉट कि इसके बारे में आपको भी अपडेटेड रहना चाहिए, क्योंकि ऐसे real world event you never know कब किस तरह से टर्न आउट हो जाए। यूएस तो जो वार्निंग दे रहे हैं तो बहुत सीरियस तरीके से दे रहा है, बट यू नेवर नो किस तरह से चीज़ें यहाँ पर हो। बट आई थॉट कि आपको इसके बारे में भी मैं update यहाँ पर करूँ। बाकी आज के ओवरऑल updates के अंदर गाइस आपके क्या व्यू पॉइंट्स है, what do you think about this? मतलब एक के बाद एक प्रॉब्लम, मतलब पहले कोविड कर लिया, इन्फ्लेशन हो गया यहाँ पर, वो अलग चल रहा है, यहाँ पर इंटरेस्ट रेट की अलग सिचुएशन चल रही है, जो मार्च की टेंशन है, साथ में अभी यूक्रेन और रशिया का अलग <laughs> यहाँ पर चल रहा है, तो ऐसे चीज़ें जो है यहाँ पर चलती रहती हैं। बट एनीवेज आपके क्या व्यू पॉइंट्स हैं इन सारी चीज़ों के बारे में आप बताना, आपका टीए क्या बोलता है वो भी बताना। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा, कुछ नया सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, that is the only thing that keeps us motivated. बाकी मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.